कंट्रीज में जा सकते हो विदाउट एनी transit visa, बस आपके पास Indian passport and Canadian visa होना ज़रूरी है। तो हेलो नमस्ते and welcome back to my YouTube channel, this is Piyush Gupta. Thanks for supporting on the first video of this channel. जिन्होंने भी वो फर्स्ट वीडियो देखी, थैंक यू सो मच। एक एक व्यू और एक एक लाइक हमारे लिए मैटर करता है। जिन्होंने लाइक किया, जिन्होंने सब्सक्राइब किया, जिन्होंने कमेंट किया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। Canada to India and India to Canada सब ट्रैवल करते हैं। कुछ लोग अपने करियर बनाने के लिए करते हैं india to canada, और कुछ लोग अपनी फैमिली से मिलना चाहते हैं Canada से India जाके। एंड इन दोनों जगह जाने के लिए एक मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट जो लगता है वो है फ़्लाइट। एंड अब फ़्लाइट में भी दो ऑप्शंस हैं, तो direct flight से आप जा सकते हो या तो आप ले ओवर वाली फ़्लाइट से जा सकते हो। अब direct flight थोड़ी तो महंगी पड़ ही जाती है एंड layover flight सस्ती होती है, बट डाउट होता है कि यार इस कंट्री में हमें transit visa चाहिए कि नहीं चाहिए, इस कंट्री में हमें transit visa चाहिए कि नहीं चाहिए। तो यार समझ नहीं पाते हम कि यार transit visa किस कंट्री का चाहिए या नहीं चाहिए। सो ये जो वीडियो होने वाली है वो उसी पे होने वाली है कि आपको किस कंट्री का transit visa चाहिए और किस कंट्री का transit visa नहीं चाहिए, ताकि आपके पैसे बच सकें, ताकि आपका टाइम बच सके और आपको इतनी सारी रिसर्च ना करनी पड़े। सो ये वीडियो पूरे प्रॉपर फैक्ट्स एंड फाइंडिंग्स के साथ आपको प्रेजेंट होने वाली है। एंड प्लस एक डेवलपमेंट अपने दिमाग में रखना कि हम सिर्फ बात कर रहे हैं जिनके पास इंडियन पासपोर्ट है एंड उस पर कैनेडियन वीज़ा है। No matter it's a permanent residency, it's a work visa और it's a tourist visa, depends on every condition. So UAE, UK, France, Germany, Czech Republic and then Spain, then हमारे पास Hong Kong, Singapore, Netherlands and Qatar. So these are the options we are, जो हमारे पास अवेलेबल हैं लेओवर के लिए। So according to the Schengen visa dot com, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है ई यू की, जहाँ पे हमें, जहाँ पे साफ साफ मेंशन है Czech Republic, France, Germany and Spain, in countries में अगर आपका ले ओवर है देन आपको transit visa की सख्त ज़रूरत है। अदर देन दैट अगर इसके अलावा कोई भी कंट्रीज़ है, स्विट्ज़रलैंड हो गया या फिर और भी जो भी कंट्रीज़ हो गई ईयू के अंदर जो आती है, you don't need any transit visa except these countries.
दोनों कंट्री में हमें transit visa की ज़रूरत है। अब according to the UAE government हमारे पास दो टाइप्स के transit visa है, एक है 48 आवर्स का और एक है 96 आवर्स का। अब वो आप पे डिपेंड करता है कि आपको 48 आवर्स का चाहिए या आपको 96 आवर्स का चाहिए, depend on the your flight halt और your flight layover. अब जिन्होंने दुबई घूमना तो वो 96 आवर्स का भी ले सकते हैं और जिन्होंने नहीं दुबई घूमना तो वो 48 आवर्स का भी ले सकते हैं। आपके ऊपर डिपेंड है आपकी फ़्लाइट का टाइम क्या है। बट उस transit visa को अप्लाई करने के लिए जो यूएई गवर्नमेंट डेमोन्स्ट्रेशन है, हमें चाहिए आपका valid passport with three months of valid travel document on it, और उसके बाद आपका हमें चाहिए एक फ़ोटो जो कि वाइट बैकग्राउंड के साथ हो, एंड थर्ड वन की आपकी ऑनवर्ड थर्ड फ्लाइट, जो भी ऑनवर्ड जो थर्ड फ्लाइट आपकी कौन सी डेस्टिनेशन पे जो आप जा रहे हो उसकी टिकट आपको हमें प्रेजेंट करनी है, तो आपको वो मिल जाएगा transit visa. सो कई लोगों का क्वेश्चन होता है कि हम ऑन अराइवल वीज़ा भी ले सकते हैं दुबई का या फिर अबू धाबी का, जहाँ भी हम यूएई में जाएं। But according to the UAE government you can't get the on arrival visa except if you have US visa with you और इधर you are a citizen of a US, like आपके पास ग्रीन कार्ड है, तब ही आप यूएई का ऑन अराइवल वीज़ा ले सकते हो। और थर्ड ऑप्शन इसमें ये आता है कि या तो आपका कोई फैमिली मेम्बर जो रहता है यूएई के अंदर वो जा सकता है एमिरेट्स, जिस जो भी आपकी फ़्लाइट है एमिरेट्स या एतिहाद, उनके ऑफिस में जाके आपके लिए transit visa आपको बना के दे सकता है। So these are the options you can go through. और अब हम बात आते हैं यूके के ऊपर। So before this like third December UK via London हमें transit visa की ज़रूरत नहीं होती थी, बट अब यूके गवर्नमेंट ने डेमोग्राफिक्स बिल्कुल ही चेंज कर दिए, डेमोन्स्ट्रेशंस जो भी हैं वो बिल्कुल चेंज कर दिए। Now you need a transit visa if you want to go via London to any other country, इधर it's India इधर it's Canada. सो दिमाग में याद रखना, जो भी लोग अगर मुझे बाद में कमेंटों में गालियाँ दें कि ओ भाई हम तो गए थे लंदन India जाने के लिए, वो यार तीन दिसंबर से पहले की बात थी। अब डेमोग्राफिक्स चेंज हो चुके हैं, तो अब आपको transit visa लेने की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो ये जो गवर्नमेंट की साइट पर लिखा हुआ है वो मैंने आपको पढ़ के बताया है, ऐसे मैं कुछ भी नहीं बोल रहा, ये सारी कोटिंग्स आपको मिल जाएंगी। लास्ट पार्ट जो आता है इस वीडियो का, Hong Kong, Singapore, Qatar and Netherlands. So in mention countries में हमें transit visa की ज़रूरत नहीं है, हम इंडियन पासपोर्ट पे जा सकते हैं। दिमाग में ये याद रखना कि आपको शॉर्ट टर्म ट्रांजिट के लिए कोई वीज़े की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आपका लॉन्ग टर्म ट्रांजिट है, लाइक आप 96 48 आवर से अबव वहाँ पे रहने वाले हो या फिर आप बाहर जाने वाले हो एयरपोर्ट के, तो आपको transit visa का ज़रूरत है।
इवन अगर आप दो दिन के अंदर भी आप प्लान कर रहे हो कि हम एक दिन कहीं घूम के आ जाएं उन फोर्टी एट आवर्स के अंदर, जो भी कंट्रीज हांगकांग सिंगापुर में, तो आपको transit visa चाहिए पड़ेगा। बट इनसाइड द अगर आप एयरपोर्ट में रहो तो आपको कोई transit visa की ज़रूरत नहीं है। I hope is that clear for you. So in countries में आपको चाहिए और ये ही हैं जो मेन कंट्रीज जहाँ से हम ले ओवर लेते हैं। सो आई होप आपको वैल्यू प्रोवाइड कराई हो और आपके सॉल्यूशन, आपके क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस दिए हों। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, अगर आपको वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और कमेंट तो बंद कर ही देना और शेयर तो बहुत ज़रूरी है यार। <laughs> So bye, take care, Shab खैर, keep smiling, love from Toronto, bye from India, peace, जय हिंद, जय भारत।